तो हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Saxena CP classes में। जैसा कि दोस्तों आप सभी का जो थर्ड सेमेस्टर का जो जो प्रथम प्रश्न पत्र जो हुआ है शैक्षिक मूल्यांकन और क्रियात्मक शोध एवं नवाचार, उसके पेपर के संपूर्ण SOLUTION को हम लेकर के आए हैं। तो सभी लोग, जितने भी लोग हमारे साथ जुड़ गए हैं, आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों तक शेयर ज़रूर कर दीजिए और कंप्लीट SOLUTION कराएंगे पूरा एक एक क्वेश्चंस का अच्छे में डिटेल के साथ। चलिए हम लोग देख लेते हैं, बहुत से लोगों ने पेपर भेजा है, देख लेते हैं कौन सा बेस्ट है। ठीक है, हाँ चलिए थोड़ा थोड़ा ये कुछ ठीक लग रहा है, तो चलिए दोस्तों ये आपका कुछ ठीक है। क्या है देखिए कि आपका क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से हम लोग शुरू करते हैं। नए होइएगा तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आपका था, देखिए कि मूल्यांकन प्रक्रिया का केंद्र बिंदु होता है। तो मूल्यांकन प्रक्रिया का केंद्र बिंदु जो होता है आपका विद्यार्थी होता है। क्या होता है मेरे दोस्तों? विद्यार्थी होता है। अगला है सेकेंड आपका क्वेश्चन कि निम्न में से क्या रॉस का कथन है। तो रॉस का कथन ये था कि बचाव निदान का उच्चतम स्तर है। क्या है? बचाव निदान का उच्चतम स्तर है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड पे, क्रियात्मक शोध का उपयोग होता है। तो ध्यान रखिएगा क्रियात्मक शोध का जो उपयोग शिक्षण सुधार, शिक्षण में परिवर्तन हेतु विद्यालय में शिक्षण समस्या समाधान। तो ये आपका ऑप्शन नंबर क्या होगा, थर्ड हो जाएगा, और ऑप्शन नंबर फोर्थ उपरोक्त सभी हो जाएगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन था आपका देखिए कि सर्व शिक्षा अभियान के क्रियान्वयन करने में क्या सहायक है। तो ध्यान रखिएगा क्रियात्मक शोध, परंपरागत शोध, वैज्ञानिक शोध। तो ध्यान रखिएगा क्वेश्चन नंबर जो फोर आ जाए आपका आ जाएगा, देखिए कि सर्व शिक्षा अभियान के क्रियान्वयन करने के लिए क्या था आपका, क्रियात्मक शोध था। क्या था मेरे दोस्तों? क्रियात्मक शोध था। आगे आपका जाता देखिए कि हरि ने अंग्रेजी में अस्सी अंक प्राप्त किए, यह है परीक्षण है, मात्रात्मक मापन है, गुणात्मक मापन है, मूल्यांकन है। तो बहुत से लोग मात्रात्मक मापन मार करके आए होंगे, लेकिन ध्यान रखिएगा एस सी ई आर टी की यदि आप बुक में पढ़ेंगे डेफिनेशन तो वहाँ पर मूल्यांकन दिया है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, मूल्यांकन पे चला जाएगा मेरे दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर जो छः है, व्यवस्थापन किस पक्ष का उद्देश्य है। तो ध्यान रखिएगा जो व्यवस्थापन है वो भावात्मक पक्ष का उद्देश्य है। किसका? भावात्मक पक्ष का उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं, देखिए कि अगला जो आपका आ जाता है, देखिए अगला जो क्वेश्चन नंबर सेवन पूछा गया था कि मूल्यांकन का महत्वपूर्ण बिंदु है। तो मूल्यांकन का महत्वपूर्ण शैक्षिक उद्देश्य, व्यवहार परिवर्तन, अधिगम अनुभव, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो हो जाएगा उपरोक्त सभी हो जाएगा। किस पे चला जाएगा मेरे दोस्तों? उपरोक्त सभी हो जाएगा। चलिए आगे आ जाते हैं, देखिए एक मिनट, कि लिंग के आधार पर व्यक्ति का महिला एवं पुरुष में विभाजन कहलाता है। तो ध्यान रखिएगा, लिंग के आधार पर वो क्या होगा आपका, देखिए गुणात्मक मापन इसे बोलते हैं। क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों? गुणात्मक मापन कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो क्वेश्चन नंबर आपका नाइन पूछा गया था कि किन्हीं निश्चित स्वीकृत नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करना मापन है, ये यह कथन किसका था? तो ये कथन आपका था एस स्टीवेंसन का। तो एस स्टीवेंसन आपका ऑप्शन नंबर थर्ड पे चला जाएगा। अगला है देखिए क्वेश्चन नंबर जो आपका दस है कि कौन से क्षेत्र के उद्योग उद्देश्यों कौन से क्षेत्र के उद्देश्यों के द्वारा बालक के शारीरिक संबंधी कौशलों का विकास होता है? तो कौन सा क्षेत्र होता है? मनोगत्यात्मक क्षेत्र होता है। कौन सा हो जाता है मेरे दोस्तों? मनोगत्यात्मक क्षेत्र हो जाता है। आगे जो आता है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह कि स्टीफन एम कोरे ने शैक्षिक क्षेत्र में किस प्रकार के अनुसंधान का प्रयोग किया है? तो किस प्रकार के अनुसंधान का प्रयोग किया था उन्होंने? क्रियात्मक शोध। किस प्रकार का किया है? देखिए क्रियात्मक शोध का किया है। आगे बढ़ते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपका आ जाता है देखिए क्वेश्चन नंबर बारह कि ब्लूम टेक्नो टेक्सोनॉमी किस सन में विकसित हुई? तो ये कब हुई थी? 1956, 1956 में हुआ था मेरे दोस्तों। आगे आ जाते हैं देखिए कि क्वेश्चन नंबर जो आपका आ जाता है देखिए तेरह, क्वेश्चन नंबर तेरह क्या है देखिए कि परीक्षण जो एक ही व्यक्ति पर बार बार प्रयोग करने पर एक जैसा परिणाम देता है। तो ऐसा समझिए कि आप जैसे हमसे पढ़ रहे हैं और जब भी मैं आप लोगों को कोई भी चीज़ बताता हूँ और मैं बार बार आप लोगों से यही कहता हूँ कि मेरे दोस्तों इसको पढ़ करके जाइए, आप लोगों का एग्ज़ाम में फंसेगा और आप लोगों का सेम का सेम वैसे ही एग्जाम में फंस जाता है हर बार। तो आप बोलेंगे यह जो टीचर है बहुत ही विश्वसनीय है, जो भी बताते हैं अच्छे तरीके से समझ में आता है और बुक में जो आता है आपका एग्जाम में फंसता भी है। तो कौन सा आपका जाएगा उस तरीके से देखिए विश्वसनीय परीक्षण हो जाएगा, क्योंकि हर बार आपकी उम्मीदों पर हम क्या करते हैं, खरा उतरते हैं। आगे क्वेश्चन है मेरे दोस्तों कि शोध में संपूर्ण जनसंख्या का छोटा भाग कहलाता है, तो वो क्या कहलाता है देखिए न्यादर्श। क्या कहलाता है? न्यादर्श कहलाता है। आगे आता है देखिए बहुविकल्पी का लास्ट और आखिरी जो बहुविकल्पी था कि स्थान के आधार पर छात्रों को ग्रामीण एवं शहरी में विभक्त करना किसके अंतर्गत आता है? तो यह आपका आ जाता है मेरे दोस्तों किसके अंतर्गत? नामित स्तर के अंतर्गत आ जाता है। किसके अंतर्गत आता है? नामित स्तर के अंतर्गत आपका आता है। आगे आ जाता है मेरे दोस्तों, आगे जो आपका आ जाता है देखिए एक मिनट, हाँ आगे आपका आ जाता है देखिए अति लघुत्तरीय प्रश्न में जो आपका पूछा गया था कि उपचारात्मक शिक्षण से क्या तात्पर्य है, तो ध्यान रखिएगा उपचारात्मक शिक्षण क्या होता है देखिए कि यह एक प्रकार का शिक्षण होता है। क्या होता है? यह एक प्रकार का शिक्षण होता है, क्योंकि नाम ही है देखिए उपचारात्मक शिक्षण, तो उपचार से संबंधित होगा देखिए, तो इसे हम परिभाषा क्या हो जाएगी देखिए कि यह एक प्रकार का क्या होता है, शिक्षण होता है जिसे किसी एक विद्यार्थी या विद्यार्थियों के समूह को किसी विशेष क्या किसी विषय विशेष से संबंधित किसी विशेष समस्या का कठिनाई के निवारण हेतु प्रयोग में लाया जाता है, वही होता है उपचारात्मक शिक्षण। आगे है परिकल्पना का क्या अर्थ है। तो परिकल्पना क्या होता है मेरे दोस्तों कि किसी परिकल्पना का देखिए मतलब ऐसे अगर आप नॉर्मल समझें तो परिकल्पना का जो मतलब होता है स्थायी विचार से होता है। किससे होता है? स्थायी विचार से होता है। लेकिन अगर आप डिटेल में लिखना चाहें तो आप यह भी बोल सकते हैं कि किसी घटना की व्याख्या करने वाला कोई सुझाव, क्या किसी घटना की क्या करने वाला, व्याख्या करने वाला, किसी घटना की व्याख्या करने वाला कोई सुझाव या अलग-अलग प्रतीक होने वाली बहुत सी घटनाओं के आपसी संबंध की व्याख्या करने वाला कोई तर्कपूर्ण सुझाव परिकल्पना कहलाता है। क्या कि आपसी संबंध की व्याख्या करने वाला कोई तर्कपूर्ण जो सुझाव होता है वही परिकल्पना कहलाता है। आगे है आपका साक्षात्कार कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए साक्षात्कार जो होता है आपका कई प्रकार का होता है। कितने प्रकार का होता है दोस्तों? बहुत से सारे प्रकार का होता है। कुछ का नाम जैसे देखिए शोध होता है, क्या होता है? शोध होता है, निदानात्मक होता है, निदा यहाँ पर देखिए नात्मक होता है, उपचारात्मक होता है, तथ्य संकलन होता है। क्या होता है? तथ्य संकलन होता है। ये भी क्या होता है आपका देखिए आपका साक्षात्कार होता है। आगे आपका आ जाता है देखिए कि शैक्षिक नवाचार का अर्थ स्पष्ट करिए। तो देखिए सबसे पहले हम लोग जानेंगे शैक्षिक नवाचार का अगर संधि विच्छेद करेंगे तो शैक्षिक प्लस नवाचार होगा। नवाचार का मतलब क्या होता है मेरे दोस्तों कि वर्तमान परिस्थितियों में सुधार लाने का प्रयत्न करना। क्या? वर्तमान परिस्थितियों में क्या लाने का? सुधार लाने का जो प्रयत्न करना उसे नवाचार कहते हैं। तो शैक्षिक नवाचार मतलब शिक्षा में परिवर्तन। तो हम क्या बोल सकते हैं कि शैक्षिक तकनीकों को विद्यालय तक पहुंचाना जो होता है शैक्षिक नवाचार होता है। क्या? शैक्षिक तकनीकों को कहाँ तक? विद्यालय तक पहुंचाना जो होता है वो आपका शैक्षिक नवाचार होता है। आगे आपका बीस आता है छात्र प्रोफाइल का क्या महत्व है, तो उसके बारे में आप अपने आप से देखिए लिखना था तो नॉर्मल तरीके से आप अपने हिसाब से लिख सकते थे। आगे 21 था निदानात्मक परीक्षण का उपयोग क्या है। तो निदानात्मक परीक्षण क्या होता है मेरे दोस्तों कि यह व्यक्ति की जांच करने के पश्चात, निदानात्मक परीक्षण क्या होता है कि व्यक्ति की जांच करने के पश्चात किसी एक या अधिक क्षेत्रों में उसकी विशेषताओं और कमियों को व्यक्त करना। कहने का मतलब निदानात्मक परीक्षण क्या होता है, किसी व्यक्ति की जो कमी है, कमी है और विशेषता है, उसे क्या करना है कि एक से अधिक क्षेत्रों में क्या करना है, व्यक्त करना है। एक से अधिक क्षेत्रों में इसकी कमी क्या है, कमी और किसको, विशेषताओं को कहाँ करना, एक से अधिक क्षेत्रों में व्यक्त करना, किसके, जांच करने के पश्चात। आगे आ जाता है देखिए कि ब्लू प्रिंट क्या है। क्वेश्चन आपका क्या है कि ब्लू प्रिंट क्या है। तो ब्लू प्रिंट क्या होता है मेरे दोस्तों, समझिए कि देखिए कि यह मतलब कि किसी विषय वस्तु या पाठ्य सामग्री का निर्माण करने से पहले, जैसे ब्लूप्रिंट क्या होता है कि किसी विषय वस्तु या पाठ्य सामग्री जो होती है, क्या होती है आपकी, पाठ्य सामग्री होती है। इसका निर्माण करने से पहले जब हम उसमें अंकों का विभाजन प्रा, विभाजन प्राप्त उद्देश्यों के बल का निर्धारण, प्रश्नों की रचना आदि की जो होती है तैयारी के लिए अलग अलग प्रकार का क्या बनाते हैं, सारणी क्या करते हैं, अलग प्रकार का सारणी निर्माण करते हैं। अलग अलग प्रकार से सारणी का जो आप निर्माण करते हैं, इसी में प्राप्त उद्देश्यों, पाठ्य सामग्री, प्रश्नों आदि का विवरण दिया होता है और उसी को क्या बोलते हैं, ब्लू प्रिंट कहते हैं। क्या बोलते हैं मेरे दोस्तों, ब्लू प्रिंट कहते हैं। आगे जो क्वेश्चन आ जाता है आपका, देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह है कि ब्लूम ने शैक्षिक उद्देश्यों को कितने भागों में विभाजित किया है। तो ब्लूम ने शैक्षिक उद्देश्यों को कितने भागों में बांटा था, तीन उद्देश्यों में। वो कौन कौन सा था, एक ज्ञानात्मक था, ज्ञानात्मक था, एक आपका भावात्मक था, भावात्मक था, और एक था मनोक्रियात्मक। क्या था, मनोक्रियात्मक था मेरे दोस्तों। ये आपका तीन आपका आ जाता है। आगे आपका आ जाता है क्वेश्चन देखिए कि प्रश्न कितने प्रकार के होते हैं। तो ध्यान रखिएगा प्रश्न आपका तीन प्रकार का होता है। एक आपका तारांकित होता है, क्या होता है, तारांकित, एक होता है अतारांकित, अतारांकित, एक होता है अल्पसूचित, अल्पसूचित। ये सभी क्या है मेरे दोस्तों, प्रश्न है। आगे क्वेश्चन पूछा था कि पुनर्बलन क्या है। तो पुनर्बलन क्या होता है मेरे दोस्तों कि ऐसी कोई क्रिया, क्या होता है देखिए पुनर्बलन, कि ऐसी कोई क्रिया जो अनुक्रियाओं, किसकी, जो अनुक्रिया की संस्था में वृद्धि करती है, किसकी, अनुक्रिया की संस्था में, संस्था में क्या करती है, वृद्धि करती है, उसे ही क्या कहती है, पुनर्बलन कहलाती है। आगे आपका आ जाता है देखिए क्रियात्मक शोध की क्या उपयोगिता है, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। तो क्रियात्मक शोध क्या होता है देखिए कि विशिष्ट क्षेत्रों में सुधार लाने के लिए जो समस्या समाधान करना होता है, कौन सा, कोई विशिष्ट क्षेत्र है उसमें सुधार लाने के लिए जो समस्या का समाधान करना जो होता है उसी को क्रियात्मक शोध कहते हैं। समझ में आया मेरे दोस्तों। एक आगे था, एक अच्छे उपकरण की क्या विशेषताएं होती हैं। अच्छा उपकरण अगर कोई है तो उससे क्या होगा दोस्तों, गलती नहीं होती है, वो हमेशा मतलब अच्छे ढंग से काम करता है, अपने तरीके से आप इसको लिख सकते थे। आगे है कि देखिए परीक्षण की वैधता से क्या तात्पर्य है। दोस्तों परीक्षण की वैधता क्या होती है देखिए कि देखिए परीक्षण की वैधता क्या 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 मतलब तात्पर्य होता है दोस्तों, इसका यह तात्पर्य यह होता है कि परीक्षण के उस गुण से होता है जिसके द्वारा यह सुनिश्चित किया जाता है कि यह परीक्षण उन उद्देश्यों की पूर्ति कर रहा है जिसके लिए उसका निर्माण किया गया है। कहने का मतलब कि जब जिसके लिए इसका निर्माण किया गया है क्या वह उन उद्देश्यों की पूर्ति कर रहा है, यदि कर रहा है तो वही परीक्षण की क्या होती है, वैधता होती है।
आगे क्वेश्चन नंबर अति लघु का लास्ट पूछा था कि अनुसंधान का क्या कार्य है। तो अनुसंधान क्या होता है कि किसी क्षेत्र में ज्ञान की खोज करना या विधिवत उसकी क्या करना, गवेषणा करना, गवेषणा करना ही क्या होता है, अनुसंधान का कार्य होता है मेरे दोस्तों। तो इस प्रकार से आपके इतने क्वेश्चन थे। इसके बाद आप सभी के क्या थे, लघुत्तरीय प्रश्न थे। तो लघुत्तरीय प्रश्न में क्या आपका क्वेश्चन था, देखिए कि मापन एवं मूल्यांकन में अंतर, किसी वस्तु का विभिन्न प्रकार के वस्तुओं का निर्माण, रचनात्मक एवं योगात्मक मूल्यांकन, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन, ग्रेडिंग प्रणाली से क्या तात्पर्य है। तो यही आपके सभी प्रश्न थे। तो उम्मीद है दोस्तों कि आप सभी अच्छा करके आए होंगे। और आप सभी से मेरा रिक्वेस्ट है कि रात को मेरी जो सात बजे की क्लास है, कितने बजे, सात पी एम की जो क्लास है उसे ज़रूर ज्वाइन करिएगा। उसमें मैंने पेपर आउट, क्या है पेपर आउट, मतलब समझिए कि उसमें से श्योर है आप लोगों का फंसेगा ही फंसेगा मैथ का। आप देख करके जाइएगा, यकीन करिएगा मेरे दोस्तों, मैं आपकी उम्मीदों पर ज़रूर खरा उतरूंगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ज़रूर शेयर कर दीजिए, जितने भी भाई आपके दोस्त हैं, और उस वीडियो को जुड़ करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। एकदम जान लीजिए कि ज़रूर फंसेगा, ये मेरा आत्मी अंतरात्मा से कह रहे हैं मेरे दोस्तों। ठीक है, तो इस वीडियो को हम समाप्ति करते हैं। जल्द ही आप लोगों के अगला जो पेपर हुआ है उसके SOLUTION को लेकर के मिलते हैं। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम।